नमस्कार, अभी हम सरयू नदी के किनारे अयोध्या में खड़े हैं और अयोध्या में रामलला के प्राण प्रतिष्ठा का उत्सव तेजी के साथ मनाया जा रहा है और वहीं भव्य तरीके से एक हजार आठ शिवलिंग की स्थापना भी की जा रही है।
नर्मदा से।
नर्मदा नदी से।
हाँ नर्मदा नदी के।
हाँ।
नर्मदा नदी का कंकड़ और सब शंकर।
तस्वीरें देखिए, सारी जो ये झोपड़ियां आपको दिखाई दे रही हैं, इसमें एक हजार आठ शिवलिंग स्थापित की जाएगी। जहां तक आपकी नजर सरयू नदी के किनारे तक जाएगी, वहां पर आपको शिवलिंग के लिए कुटिया बनाई गई है, जिसमें शिवलिंग स्थापित की जाएगी और अनेकों अनेक जो ब्राह्मण हैं इसकी पूजा करेंगे, उनकी अर्चना करेंगे। तस्वीर देख लीजिए एक बार आप, जहां तक आपकी नजर जाएगी वहां पर छोटी छोटी कुटिया बनाई गई है और उस कुटिया में एक हजार आठ शिवलिंग स्थापित की जाएंगी। महाराज जी कितना समय लग गया?
ये सारी कुटिया बनाने में पूरे में चार महीने नर्मदा से।
नर्मदा नदी से।
हाँ नर्मदा नदी के।
हाँ।
नर्मदा नदी का कंकड़ और सब शंकर।
कुटिया को बनाने में काम किए हैं?
इसमें कम से कम चालीस पैंतालीस आदमी हैं। और राम नाम वाले आ गए।
हम्म।
ओम नमः शिवाय, ओम नमः शिवाय जब चलेगा।
ओम नमः शिवाय का जब चलेगा, कितने दिनों तक चलेगा ये जप?
चौदह से पच्चीस।
चौदह तारीख से यानी कल से लेकर पच्चीस तारीख तक ये जाप निरंतर चलता रहेगा।
हाँ पच्चीस हाँ निरंतर।
हाँ, राम राम का जाप होगा।
हाँ राम राम सीताराम सीताराम।
अच्छा, सीताराम सीताराम का जाप होगा और नर्मदा नदी से शिवलिंग आएगी और एक हजार आठ शिवलिंग यहाँ पर उनकी पूजा दिन रात होती रहेगी।
हाँ। दिन और रात होती रहेगी।
हाँ।
हम्म, और वो एक मेन बड़ा शिवलिंग है वो वहाँ और ये सब छोटे छोटे और सब यहाँ यहाँ हुआ।
हम्म। अच्छा।
चार चार आदमी आएंगे एक इसमें।
अच्छा, एक एक जो ये पंडाल बना है, जो ये कुटिया बनी है, चार चार आदमी बैठेंगे पूजा करने।
चार आदमी एक शिवलिंग और सीताराम सीताराम चौबीस घंटा करेंगे।
हाँ। हाँ। मतलब सीताराम सीता का राम का जाप होता रहेगा चौबीस घंटे, चौदह तारीख से लेकर पच्चीस तारीख तक। एक एक कुटिया में चार चार लोग विराजमान होंगे और साक्षात शिव जी विराजमान होंगे, उनको स्थापित किया जाएगा, उनकी पूजा प्रतिष्ठा चलती रहेगी लगातार पच्चीसों दिन तक, पच्चीस तारीख तक।
हाँ। हाँ जी। हाँ हाँ हाँ। पच्चीसों दिन तक पच्चीस तक।
हाँ, एक बार तस्वीर दिखा दे महाराज जी, ऐसे बात करते हुए चलेंगे।
हाँ चलो।
महाराज जी एक बार तस्वीर आपको कहेंगे दिखाने का प्रयास करेंगे। ये कुटिया बनाने में कितना समय लग गया महाराज जी? ये कुटिया बनाने में महाराज जी कितना समय लग गया?
ये सारी कुटिया बनाने में पूरे में चार महीना लगते हैं।
चार महीने लग गया। कितने लोग इस कुटिया को बनाने में काम किए हैं?
हाँ, चार महीने। इसमें कम से कम चालीस पैंतालीस आदमी हैं।
चालीस से पैंतालीस लोग कितने दिनों तक काम किए?
बिहार से आए हुए हैं।
हाँ?
बिहार से आए ना बनाने वाले, बिहार के रहने वाले हैं सब।
अच्छा। हाँ, चार महीने लग गए इसको बनाने में।
उन्होंने हाँ चार महीने लग गए।
चालीस से पैंतालीस लोग प्रतिदिन काम करते हैं और चार महीने तक निरंतर काम करते रहे, जिसके बाद ये एक प्रकार से हम कहें ये जो एक हजार आठ है ये पूरी शिवकुटी है, ये एक हजार एक हजार आठ शिवकुटी है।
हाँ शिव कुटी एक हज़ार आठ।
हाँ, जिसका निर्माण किया गया है।
हाँ, निर्माण।
और सामने अगर आपको एक बार तस्वीर दिखाना चाहें तो भव्य यज्ञशाला बनी है, जिसमें एक हजार आठ महाकुंड है, जिसमें यज्ञ किए जाएंगे। उसमें भी चौदह तारीख से पच्चीस तारीख तक महायज्ञ ठाना जाएगा, ठाना रहेगा, पूजा दिन प्रतिदिन।
हाँ बिल्कुल थाना दिन प्रतिदिन पूजा होगी।
हम्म।
हम्म, दिन प्रतिदिन।
अच्छा, भगवान राम के प्राण प्रतिष्ठा का उत्सव ये मनाया जा रहा है धूमधाम से, शिवलिंग की पूजा की जा रही है। रामेश्वरम में भगवान राम ने स्थापित की थी शिवलिंग की पूजा और आज मां सरयू नदी के तट पर एक हजार आठ शिवलिंग की पूजा की जा रही है। क्यों महाराज?
हाँ जी की जा रही।
हम्म, क्या कहेंगे ये जो शिवलिंग की पूजा होगी एक हजार आठ, क्या कहेंगे? वहाँ रामेश्वरम में भगवान खुद शिवलिंग की स्थापना की है और यहाँ यहाँ पर सरयू नदी के किनारे अयोध्या में साधु संतों के द्वारा, नेपाली बाबा महाराज जी के द्वारा किया जा रहा है, कैसा लग रहा है?
राम जी अपने इष्ट इष्ट मानते हैं शिव जी को और शिव जी इष्ट मानते हैं राम जी को।
जी। है राम जी को।
तो जब राम जी पार्थिव रामेश्वरम धाम की स्थापना किए और भगवान शिव तो तुम पुनः राम राम दिन राति सादर जपहि अनंग राति और राम नाम की महिमा तो है राम नाम कल दाता हित परलोक लोक पित माता।
हम्म। हम्म।
इस लोक में भी और परलोक में भी राम नाम जो भी इच्छा मनोरथ है सब पूर्ण करने वाला है।
हम्म। हम्म।
और ये सरजू जी के पावन तट पर जो जिसको भगवान जो है देख करके कहते हैं अवधपुरी ममपुरी सुहावन उत्तर दिश बा सरजू पावन।
हम्म।
तो सरजू की गोदी में जहाँ राम जी खेले हैं जिसमें जल क्रीड़ा किए हैं और उस उसी स्थल पर ये इतने करोड़ों में राम नाम जप और पार्थिव पूजन ये हो रहा है।
हम्म। हम्म। हम्म।
ये इस उपलक्ष्य में तो है ही हो रहा है इस अवसर पे हो रहा है और ये अयोध्या के लिए नहीं पूरे विश्व के लिए हितकर है।
हम्म। हम्म।
हर प्रकार से एक सबका कल्याण करने वाला आयोजन हो रहा है। अयोध्या वासियों के साथ साथ मध्य प्रदेश उत्तर प्रदेश से तो लोग आ ही रहे हैं।
हम्म।
छत्तीसगढ़ नेपाल माने महाराज जी का तो चारों तरफ़ है ही है वो शिष्य हैं चारों तरफ़ बहुत भव्य दिव्य आयोजन हो रहा है और ये हर प्रकार से कल्याणकारी होगा आयोजन।
हम्म।
Ayodhya की पावन नगरी पर भगवान श्री राम के आगमन के महोत्सव में यह विश्व कल्याणार्थ यज्ञ हो रहा है।
हम्म। हम्म।
इसमें भगवान सीताराम जी के नाम संकीर्तन, भगवान शिव का अभिषेक और देवताओं का यजन पूजन किया जाएगा।
हम्म।
जैसे भगवान राम का राज्याभिषेक हुआ तो समस्त देवताओं ने मिलकर के भगवान शिव ने आकर के और समस्त देवताओं यहाँ की वेद भी आकर के भगवान की स्तुति किए थे। ऐसे ही इस प्राण प्रतिष्ठा महोत्सव में ऐसा लग रहा है मानो समस्त देवता स्वर्ग से उतर करके भगवान की स्तुति करने के लिए आ रहे हैं।
हम्म।
तो ये जो सारा आयोजन हो रहा है वो विश्व के कल्याण के लिए, जो संसार के सुख समृद्धि के लिए, और भगवान शिव तो राम भक्ति प्रदान करने वाले हैं, राम भक्ति देने वाले शिव का अधिकार, राम भक्ति देने का अधिकार शिव को ही है। तो इसलिए शिव जी का अभिषेक पूजन हो रहा है ताकि हम सबको राम जी के चरणों में प्रेम अनुराग प्राप्त हो।
हम्म, जी चलिए देखिए ये अनुष्ठान पूरे अयोध्या में तेजी के साथ भगवान के प्राण प्रतिष्ठा महोत्सव के दौरान पूरे अयोध्या में ऐसी ही खुशहाली और ऐसे ही कई जगह पर अनुष्ठान किए जा रहे हैं। सामने एक बार आपको यज्ञशाला दिखा दें, कैमरामैन से कहेंगे तेजी के साथ बढ़कर आएंगे, थोड़ा सा तेजी के साथ आएंगे और हम आपको वो यज्ञशाला दिखाने का प्रयास करेंगे। यज्ञशाला की तस्वीर दिखाएं, यज्ञशाला देखिए, ये वही यज्ञशाला है। सामने सामने शिवलिंग होगा, एक हजार आठ शिवलिंग होंगे और वहीं सामने यज्ञ किया जाएगा, सीताराम सीताराम का जाप किया जाएगा और अनुष्ठान।
लगातार एक हजार आठ कुंडीय महायज्ञ इस दरबार में होंगे। तस्वीरें देखिए कितना भव्य और दिव्य बनाया गया है ये दरबार, जहां पर एक हजार आठ यज्ञशालाएं बनाई गई हैं, एक हजार आठ कुंड हैं और सामने साक्षात एक हजार आठ शिवलिंग स्थापित किए जाएंगे और वहां पर दिन रात प्रति पूजा प्रतिज्ञाएं की जाएंगी। तमाम देखिए साधु संतों का समागम लगा हुआ है। तो चलिए अब आपकी क्या प्रतिक्रिया है, अपनी राय जरूर दीजिएगा। आप कैसे देखते हैं, क्योंकि राम जन्मोत्सव को लेकर आप अपनी राय जरूर दीजिएगा। आप सभी हमारे साथ जुड़े, आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद।